Hello friends, welcome back to my channel Taruna Poddar. So basically आज हम लोग Charminar घूमने आए हैं। हम लोगों ने हैदराबाद का एक बस टूर लिया था, जिसमें पहले हमने चौमोला पैलेस कवर किया और उसके बाद में हम लोगों ने ताज फलकनुमा कवर किया। उसके बाद में गोलकोंडा जा सकते थे, लेकिन हम लोगों ने Charminar का टूर लिया। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि जैसे उन्होंने हमें Charminar पे छोड़ दिया, तो Charminar के ऊपर ये गन्ने की गंडेरी बोलते हैं हम, तो ये बहुत ही अच्छी मिल रही थी, तो हम लोगों ने फ्रेश फ्रेश पहले तो वो खाई और उसके बाद में हम लोगों ने नारियल का पानी पिया। और जो Charminar है उसके आसपास आप और क्या घूम सकते हो, यहाँ पे आप शॉपिंग कर सकते हो। पोल्की नाम के से एक स्टोर है जहाँ से आप कुछ पर्ल की ज्वेलरी वगैरह ख़रीद सकते हो, बैंगल्स ख़रीद सकते हो, ड्रेसेस ख़रीद सकते हो। और Charminar के अंदर पूरा ऐसे ऊपर भी जा सकते हो आप लोग। और जो Charminar है उसके अंदर ही आ, मतलब माता का मंदिर है, बहुत ही फेमस टेंपल है, वो भी आप देख सकते हो। तो वहाँ पे सब पे वीडियोस तो मैंने नहीं बनाए because बहुत ही ज़्यादा भीड़ थी। उसके बाद में हम लोगों ने ऑटो ले लिया, ऑटो लेके हम लोग Secretariat वगैरह के साइड में निकल गए और पूरा का पूरा ऐसे हमने ऑटो से हैदराबाद दर्शन किया। बहुत ही सुंदर व्यू था इवनिंग के अंदर, लाइटिंग वगैरह के साथ में बहुत ही प्यारा लग रहा था ये सारा Secretariat का जितना भी ये पूरा रास्ता है। यहाँ पे हम लोगों ने एक जगह पे ऑटो रोक के सोचा कि फ़ोटो खिंचाते हैं, लेकिन फिर पुलिस ने बोला कि आप यहाँ पे ऐसे नहीं रुक सकते हो। उसके बाद में मतलब कि क्योंकि ये सब पुलिस वगैरह का एरिया होता है तो ऐसे इतना रुकने नहीं देते हैं। लेकिन ये अभी रेनोवेट हुआ था और ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर बनाया गया है। फिर उसके बाद में हम लोग इसी ऑटो वाले को लेकर आगे की साइड में निकल गए। आपको पता है कि Charminar से कैब्स वगैरह नहीं मिलती हैं, कुछ है उन लोगों का कि वहाँ पे आपको ऑटो ही लोकल लेके और फिर ही आपको आगे निकलना पड़ता है। तो फिर उसके बाद में हम लोगों ने इसी ऑटो वाले को कंटिन्यू करते हुए Hussain Sagar Lake गए। हुसैन सागर के अंदर आप बोटिंग वगैरह भी कर सकते हो और ये हैदराबाद दर्शन के अंदर बहुत ही ज़्यादा फेमस है Hussain Sagar lake. Hussain Sagar lake के अंदर रात हो गई थी, हम लोगों ने तो बोटिंग नहीं की थी, बट आपकी मर्ज़ी है। उसके आसपास काफ़ी ज़्यादा ऐसे खाने पीने की स्टॉल्स वगैरह होती हैं और कुछ कुछ आप बच्चों के लिए ख़रीद सकते हो। तो ये भी एक अच्छी टूरिस्ट जगह है अगर आप कभी नहीं आए हो तो। तो हैदराबाद और हैदराबाद के दर्शन करने जो आता है वो एक दिन में ही सब कुछ कवर कर लेता है। बिरला मंदिर भी फेमस यहीं पे है, हम ऑलरेडी घूम चुके थे तो इसलिए हम बिरला मंदिर नहीं गए थे। आप लोग बिरला मंदिर भी जा सकते हो। तो इस तरह से एक ही दिन के अंदर छः सात आपके टूरिस्ट प्लेसेस हैदराबाद के कवर हो जाएंगे। बेसिकली आपने पूरा ऑल हैदराबाद कवर कर लिया एक ही दिन के अंदर, क्योंकि हमने चौमोला पैलेस देखा, फिर ताज फलकनुमा देखा, गोलकोंडा देख ही चुके थे पहले, उसके बाद में फिर Secretariat देखा, Charminar देखा। Charminar में तो आप कितना भी टाइम स्पेंड कर सकते हो, अनलिमिटेड है। फिर उसके बाद में हम लोगों ने ये Hussain Sagar Lake जैसे यहाँ पे आए, फ़ोटोज़ वगैरह खिंचाई, यहाँ पे तो हम रुके थे। और उसके अलावा अगर किसी ने नहीं देखा तो बिरला मंदिर देख लो, Hussain Sagar lake के अंदर जाके वहाँ पे मतलब कि आपको ऐसे बोट से एक बीच में लेके जाते हैं टापू पे, वहाँ पे जाके फ़ोटोज़ वगैरह खिंचा सकते हो। तो वो सब आप यहाँ पे कर सकते हो। वो सब हमने उसमें से कुछ कुछ चीज़ें हमने पहले कर चुके थे, इसलिए हमने इस, इस वाले आ, मतलब कि टूर में नहीं की थी। लेकिन मैंने आपको पूरा आइडिया दे दिया कि अगर आपके कोई रिश्तेदार या फिर आप खुद अगर हैदराबाद फ़र्स्ट टाइम विज़िट कर रहे हो तो फिर आप हैदराबाद के ओल्ड हैदराबाद के अंदर एक दिन के अंदर क्या-क्या चीज़ें कवर कर सकते हो, क्या-क्या देखने वाला है। और आपके कोई रिश्तेदार भी अगर आए हैं हैदराबाद घूमने के लिए तो उन्हें भी आप इस तरह से पूरा घुमा सकते हो, उन्हें बहुत ही अच्छा लगेगा क्योंकि ओल्ड हैदराबाद अपने आप में एक रॉयल्टी है, निज़ाम्स का पूरा का पूरा शहर है ये। तो जो वो नवाबी पना है और ये सब चीज़ें हैं, ये आपको ओल्ड हैदराबाद में ही देखने को मिलेगी। हाईटेक सिटी, गच्चीबौली, ये सब पूरा आईटी सेक्टर है। तो यहाँ पे सब डिफरेंट तरह की चीज़ें हैं। लेकिन अगर हम हिस्ट्री देखें तो हिस्ट्री वगैरह सब कुछ ओल्ड हैदराबाद के अंदर ही है। तो अगर हैदराबाद घूमना है, असली हैदराबाद घूमना है तो फिर वो ओल्ड हैदराबाद ही है, मैं यही बोलूँगी आपको। तो ये जो स्टैचू आपको बीच में दिख रहा है ये Hussain Sagar lake है बेसिकली। तो हम यहाँ पे एक पूरा ऐसे स्टॉपेज होता है कि आपको कहाँ पे रुकना है, तो वहाँ पे हम रुक जाएंगे। वहाँ पे रुकने के बाद में ऐसे नींबू पानी वगैरह, आइसक्रीम वगैरह आप कुछ भी खा सकते हो। ऐसे लोग यहाँ पे भी ऐसे बैठे रहते हैं जैसे बॉम्बे वगैरह के समुंदर के आसपास लोग बैठे रहते हैं, उसी तरीके से यहाँ पे भी लोग ऐसे बैठ के इंजॉय करते रहते हैं अपना। और लाइटिंग वगैरह तो बहुत अच्छी है, इंफ्रास्ट्रक्चर है ही हैदराबाद का बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल। तो इस तरीके से हम लोगों ने अपना पूरा एक दिन हैदराबाद की बस टूर के साथ में कवर किया। और अगर आप गोलकोंडा फोर्ट उतरते और charminar नहीं उतरते तो फिर गोलकोंडा फोर्ट के अंदर एक लाइट शो भी होता है जो उसके अंदर कवर होता, और वो भी अपने आप में देखने की चीज़ है अगर आपने नहीं देखा हुआ है तो। और उसके बाद में फिर वो आपको छोड़ देते, charminar भी छोड़ देते अगर आसपास ही होता तो। तो आज के व्लॉग में इतना ही, फिर से मिलेंगे हम नेक्स्ट व्लॉग के अंदर बहुत ही ज़्यादा जल्दी। तो thank you and keep watching my vlogs. और हैदराबाद से रिलेटेड और भी मैंने बहुत सारे व्लॉग्स डाल रखे हैं, वो भी आप ज़रूर देखना।